हे स्टूडेंट, गुड इवनिंग। कैसे हैं आप सब? आशा करता हूँ सभी फिट होंगे। प्यारे बच्चों, इस वाले वीडियो में हम लोग 14.4 का ये जो टेंथ नंबर का क्वेश्चन है ना, इसे सॉल्व करेंगे। यहाँ पर हमें कुछ क्वेश्चन बना करके दिए हुए हैं जिसमें हमें x की जो वैल्यू है वो सब्सटीट्यूट कितनी करनी है, माइनस थ्री, यानी जो x दिया हुआ है ना उसके जगह पर अपने को माइनस थ्री पुट करना है। और उसके बाद देखो यहाँ पर अपने को सॉल्व करके तो दिखाया गया है, लेकिन हमें वहीं पर पता करना है कि क्या गलती किया है सामने वाले ने। यानी यहाँ पर हमें सॉल्व तो किया गया है, लेकिन शुरू में ही जो हमको क्वेश्चन में क्या बोला गया था, यानी जब हम लोग एक्सरसाइज शुरू करें तो उसमें क्या बोला था कि find and correct the error, यानी कि जो हमारे पास एरर दिए हुए हैं क्वेश्चन में उसको फाइंड कीजिए और उसे करेक्ट कीजिए। तो पहले तो अपन देखेंगे कि यहाँ पर पुट करने के बाद क्या क्या गलतियाँ की गई हैं और फिर उस गलतियों को हम लोग कॉपी में सुधारेंगे। तो पहले चलो चेक कर लेते हैं। यहाँ पर पहला जैसे क्वेश्चन था ए नंबर में दिया हुआ है एक्स का square plus five x plus four, तो एक्स के स्क्वायर की जगह में माइनस थ्री का स्क्वायर किया है, बिल्कुल ठीक है, पहला स्टेप सही है। फिर फाइव एक्स है, यानी कि फाइव का मल्टीप्लाई एक्स के साथ हो रहा है, तो यहाँ पर फाइव का मल्टीप्लाई माइनस थ्री के साथ कर दिया, ये भी बिल्कुल सही है इतना। उसके बाद प्लस का फोर था तो वो अपने को उतार दिया गया है। अब इसको सॉल्व करके देखते हैं, तो माइनस थ्री का स्क्वायर है तो minus three multiply minus three, तो थ्री थ्री ज़ा नाइन हो जाएगा और माइनस और माइनस प्लस भी हो जाएगा, तो यहाँ पर प्लस नाइन लिया है, बिल्कुल ठीक है। देखो मैं क्या बोल रहा हूँ वो आप समझो। यहाँ पर माइनस थ्री का जब मल्टीप्लाई अपन माइनस थ्री से करेंगे ना, क्योंकि माइनस थ्री का स्क्वायर है तो थ्री थ्री ज़ा नाइन तो होगा ही, लेकिन साथ ही माइनस और माइनस प्लस भी होगा, ये ध्यान रखना हमारा रूल है। तो यहाँ पर प्लस नाइन लिखा, बिल्कुल ठीक किया। इसमें गलती कर दी इन्होंने। मैंने आपको क्या बताया कि फाइव और एक्स चिपके हुए हैं यानी कि मल्टीप्लाई में है, तो इसको यहाँ पर इन्होंने मल्टीप्लाई में तो किया था, यहाँ पर बीच में कोई भी साइन नहीं है ना ब्रैकेट के बाद, तो इसका मतलब वो मल्टीप्लाई में है, लेकिन इन्होंने सॉल्व कर दिया, प्लस और माइनस माइनस कर दिया है, यहाँ पर फाइव में से थ्री माइनस करके टू लिख दिया है, लेकिन हम क्या जानते हैं कि मल्टीप्लाई में है, तो ये फाइव थ्री जा फिफ्टीन होता है यहाँ पर, और ये प्लस और माइनस मिल करके माइनस फिफ्टीन आते हैं। तो ये यहाँ पर हमको मिल गया इसका एरर कि ये वाले स्टेप में इन्होंने एरर किया था, ठीक है। इसको आपको ना एग्जाम में जब आएगा ना तो डायरेक्ट आपको सॉल्व करके दिखाना है, बस मैं आपको समझाने के लिए यहाँ पर बता दे रहा हूँ कि कहाँ कहाँ पर एरर्स है। उसी तरीके से सेकेंड वाले में एक्स का स्क्वायर माइनस फाइव एक्स और प्लस फोर है, पिछले बार प्लस फाइव एक्स है, इस बार माइनस फाइव एक्स है, तो एक्स का स्क्वायर माइनस थ्री का स्क्वायर हो जाएगा, बिल्कुल ठीक है। माइनस फाइव एक्स है यानी minus five multiply minus three है, यहाँ पर कोई भी साइन नहीं, यानी कि समझो मल्टीप्लाई की साइन है, तो ये भी ठीक किया गया है, दोनों आपस में मल्टीप्लाई थे तो माइनस फाइव को और माइनस थ्री को मल्टीप्लाई में कर दिया गया, और प्लस का ये जो फोर था लास्ट का उसको उतार दिया गया है। तो थ्री थ्री से नाइन बिल्कुल ठीक है, प्लस की नाइन होगी, फाइव थ्री जा हो जाएगा फिफ्टीन, ठीक है। यहाँ पर फिफ्टीन तो लिखा है, लेकिन गलती क्या की इन्होंने कि माइनस और माइनस, जैसे यहाँ पर माइनस थ्री और माइनस थ्री का मल्टीप्लाई हुआ था तो प्लस नाइन आया था, उसी तरीके से माइनस फाइव और माइनस थ्री का मल्टीप्लाई होगा तो प्लस फिफ्टीन आएगा, क्योंकि माइनस और माइनस प्लस होता है और इन्होंने साइन लगा दिया माइनस का, तो यहाँ पर इसका भी ये हमको एरर मिल गया। चलो थर्ड वाला में देखते हैं उन्होंने क्या गलती किया है। तो एक्स का स्क्वायर प्लस फाइव एक्स था, इसमें इन्होंने लिखा माइनस थ्री का स्क्वायर, बिल्कुल ठीक है।
फिर प्लस की साइन लगाई, बिल्कुल सही। फाइव मल्टीप्लाई माइनस थ्री कर दिया गया फाइव एक्स की जगह, वो भी सही है। गलती क्या है? तो देखो इस बार ना, पिछले बार तो ये माइनस फिफ्टीन किया था, ठीक है, क्योंकि ये हमारा माइनस और माइनस प्लस होना चाहिए था, ये गलती था। इस बार देखो प्लस और माइनस है, यहाँ पर ध्यान रखना, तो प्लस और माइनस माइनस फिफ्टीन तो होगा, ये तो ठीक किया है इन्होंने कि प्लस और माइनस माइनस होता है, लेकिन माइनस थ्री का स्क्वायर जो हर बार उन्होंने प्लस का कर रहे थे और वही सही था, इस बार उन्होंने क्या किया, माइनस नाइन कर दिया। माइनस थ्री का स्क्वायर हमारा प्लस नाइन होता है, ना कि माइनस नाइन। तो यहाँ पर ये वाला गलती मिल गया हमें। चलिए अब इसको सही करके अपन जल्दी से कॉपी में सॉल्व करते हैं। तो देखो ये हमने सारे क्वेश्चन उतार लिए हैं, ये तीनों क्वेश्चन हमको दिए हुए थे जिसमें एरर था। तो यहाँ पर एक्स का स्क्वायर है तो इसकी जगह पर माइनस थ्री का स्क्वायर कर लेते हैं। उसके बाद फिर प्लस में फाइव एक्स है तो प्लस फाइव लिखो और एक्स की जगह पर माइनस थ्री कर दो, बीच में कोई भी साइन नहीं यानी मल्टीप्लाई की साइन। उसके बाद ये प्लस का फोर हो गया हमारा, तो वही माइनस थ्री का स्क्वायर नाइन हो जाएगा, जैसे कि मैंने आपको पहले ही बता दिया। उसके बाद ये फाइव थ्री या फिफ्टीन होगा, लेकिन प्लस और माइनस मेरा माइनस फिफ्टीन होगा, ध्यान रखना। और ये प्लस फोर उतर गया। अब ये जो प्लस नाइन है और प्लस फोर है, इन दोनों को पहले मैं ऐड कर लेता हूँ, उसके बाद ये फिफ्टीन को सॉल्व करेंगे। तो नाइन और फोर हो जाएगा मेरा थर्टीन और ये हो जाएगा मेरे पास माइनस फिफ्टीन। अब फिफ्टीन में से थर्टीन माइनस करो तो आ गया टू, और ये बड़े नंबर फिफ्टीन में माइनस की साइन है तो आंसर भी मेरा माइनस का होगा, निगेटिव वाला होगा। बाकी अगर आप लाइन से भी सॉल्व करोगे ना, पहले इसको सॉल्व करोगे उसके बाद इसको ऐड करोगे तो भी आपका लास्ट में माइनस टू ही आंसर आएगा। चलो अब इसको सॉल्व करते हैं। ये हो जाएगा मेरा माइनस थ्री का स्क्वायर माइनस फाइव एक्स है तो माइनस फाइव और ब्रैकेट में माइनस थ्री हो गया, ठीक। उसके बाद फिर ये प्लस का फोर है तो प्लस का फोर उतार दो, इक्वल के उस साइड में मेरा माइनस थ्री का स्क्वायर नाइन हो जाएगा, ये हो जाएगा फाइव थ्री या फिफ्टीन और माइनस और माइनस प्लस फिफ्टीन होगा, ये ध्यान रखना। उसके बाद ये जो प्लस का फोर है ये एज इट इज उतर जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से मेरा सभी प्लस में हो गया तो सबको ऐड कर दो, फाइव और नाइन और फोर थर्टीन हो जाएगा, थर्टीन में अपन टेन ऐड करेंगे तो ट्वेंटी थ्री और फाइव और ऐड कर देंगे तो ट्वेंटी एट हो जाएगा इसका आंसर। इस तरीके से आप इसको डायरेक्ट सॉल्व कर लो। चलिए जो लास्ट क्वेश्चन उसको कर लेते हैं। एक्स का स्क्वायर है तो माइनस थ्री का स्क्वायर प्लस में फाइव एक्स तो प्लस फाइव होगा और ब्रैकेट में माइनस थ्री हो जाएगा। तो ये हो गया मेरा नाइन और यहाँ पर हमारा माइनस और प्लस, सॉरी ये माइनस और ये वाला प्लस माइनस में आ जाएगा, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फिफ्टीन में से नाइन माइनस करो तो कितना आएगा, फिफ्टीन में से फाइव माइनस हुआ तो आ गया मेरा टेन, और उसके बाद थ्री और माइनस सॉरी फोर और माइनस करेंगे तो टेन में से फोर माइनस किया तो आ गया सिक्स, और ये बड़े नंबर में माइनस की साइन है तो साइन माइनस की लग जाएगी। तो इस तरीके से आपको पहले तो एरर देख लेना है कहाँ कहाँ पर है, और जब एग्जाम में है तो इस तरीके से आपको डायरेक्ट सॉल्व कर लेना है पुट करके। आई होप आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू फॉर वॉचिंग।